निषाद की नाव पे बैठेगा तो निश्चित रूप से वो पार उतरेगा, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो, चाहे लोकसभा का चुनाव हो। निषाद राज ने राम को गले लगाया और राम ने निषाद राज को गले लगाया, तब जाके राम का कष्ट हुआ। तो अगर राम का कष्ट अगर निषाद राज दूर करते सकते हैं तो ये सपा बसपा भाजपा कांग्रेस का जो निषाद को गले लगाया उसका कष्ट दूर हो जाएगा।
बहाव किस तरफ है नदी का इस बार?
बहाव जहाँ निषाद है उधर ही बाहर है।
कश्यप निषाद बिंद सभी जान लो जरा, पूर्वज की कर्म काया पहचान लो जरा। महर्षि वेद व्यास चारों वेद के दाता, वर्णित किए थे जीव और ब्रह्म का नाता। सदियों से त्रेता द्वापर सब दे रहे गवाही, जाहिर निषाद वंश रहे हर युगों के राई।
भगवान राम की नाव अगर किसी ने पार लगाई थी तो वो थी केवटों ने। निषाद पार्टी के नाम से अब पूरी तरह एक साथ अपनी ताकत दिखा रही है ये समुदाय, और उसके साथ ये भी बताने का प्रयास कि इस बार उत्तर प्रदेश की राजनीति में 18 से 20% वोट वाली ये समुदाय क्या बड़ा काम करेंगे। मैं इस समय हूँ ज्ञानपुर के पास, एकमात्र ऐसी सीट जहाँ पर निषाद के विधायक हैं, फिलहाल जेल में हैं, लेकिन क्या होगा निषाद का भविष्य, बात करने के लिए हमारे साथ हैं लोग सारे। मिठाई लाल जी प्रांतीय यहाँ के अध्यक्ष हैं, क्या है इस बार की नीति, रणनीति और कितना भरोसा है कि नाव पार लग जाएगी?
पहले पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आपको, आपके चैनल को, और मैं बता देना चाहता हूँ जो निषाद की नाव पे बैठेगा तो निश्चित रूप से वो पार उतरेगा, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो, चाहे लोकसभा का चुनाव हो, चाहे कोई भी क्षेत्रीय चुनाव हो, जो निषाद की नाव पे सहारे आएगा वो जरूर उस पार उतरेगा। और यहाँ तक हम लोगों ने राम जब वनवास से निकाले गए थे, बेबस लाचार थे, और निषाद राज के किले इलाहाबाद में निषाद राज प्रयागराज के किले पाए और उनके परम मित्र थे, उनको पता चला कि हमारे परम मित्र को चौदह साल के वनवास हुआ, तो उस सब घड़ी, उस दुख की घड़ी में निषाद राज रात को उनको मिलने जाते हैं, रात बन के रात बिताते हैं और उनके बीच में सुख दुख होता है, पुरानी बातें भी होती हैं और उनका आग्रह कहते हैं कि राम यहीं रहो, हमारे राजमहल पे रहो और आपको बन जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो राम राम
इस बार, इस बार निषाद क्या राम को वनवास भेज रहे हैं कि वापस लखनऊ भेज रहे हैं?
नहीं, राम जब भी वनवास आते हैं तो उनको तुरंत अपनी सेना दे के लंका पे विजय दर्ज कराते हैं और विजय दर्ज कराने पे पुनः राम वापस आते हैं, राज्याभिषेक होता है, राम उनको न्योता भेजते हैं और निषाद राज कैबिनेट, कैबिनेट में उनके, उनका जगह मिलती है। तो निषाद राज ने राम को गले लगाया और राम ने निषाद राज को गले लगाया, तब जाके राम का कष्ट हुआ। तो अगर राम का कष्ट अगर निषाद राज दूर करते सकते हैं तो ये सपा बसपा भाजपा कांग्रेस का जो निषाद को गले लगाया उसका कष्ट दूर हो जाएगा।
निषाद किसको गले लगा रहे हैं?
निषाद जो निषाद की, निषाद की, निषाद के जो सामाजिक मुद्दे हैं, उनके नदी से जो जुड़े हुए मुद्दे हैं, बालू खनन के मुद्दे हैं, क्योंकि जब से नदियों का जो खनन, इनका जो सीधा इनके घर पे जम, ज़मीन नहीं है और शिक्षा भी नहीं है, रोज़गार भी अच्छे नहीं है, और कोई कोई भी ऐसी नहीं कि फैक्ट्री है कहाँ अपने जीवन अपना अपन कर सके। तो सीधा इनका जो पेशा है वो नदियों से जुड़ा है। बालू निकालते हैं, बालू मार्केट में जाती है, उसी से मजदूरी उसी से गुजर बसर होता है। अगर निषादों के खनन का काम अगर आ, सरकार हल कर दे और इनके आ, इनको इनके नाम से भी ठेके पट्टे होने चाहिए, क्योंकि 2007 में बसपा ने ही तो इनका नदी ताल घाट का हिस्सा छीना था, क्योंकि उससे पहले निषादों के ही नाम से हमारे बाप दाओ की पुश्तैनी संपत्ति थी। तो 2007 में अगर कानून बना तो उसको राजस्व में मिला लिया। राजस्व में मिलाने में बसपा ने बड़ी चालाकी से उस नदी ताल घाट पे लोगों का कब्जा करा दिया, तो हमारे यहाँ तो निषादों का अगर नाव, निषादों की नाव है, निषादों की नदियाँ है, निषादों का बालू खनन है, तो उसके उनके उनको पट्टा मिलना चाहिए, उनके खनन का काम ले ताकि वो
बहाव किस तरफ है नदी का इस बार?
हाँ, जब निषाद राज जिस नाव पे बढ़ते हैं तो राम की बहाव अच्छी हो गई थी, तो निषाद की नाव है तो खुद ये वो पार उतार देगा। बहाव जहाँ निषाद है उधर ही बाहर है, अब किसी का लहर नहीं है। ये मान चले निषाद पार्टी की लहर है और निषाद पार्टी आज सभी पार्टियों के लिए एकदम दिलों की धड़कन बन गई है और निषाद पार्टी को लेकर अब मान के जिसके खिलाफ है उसके लिए जहर ही है। निषाद
बीजेपी तो राम जी के वोट पर कायम है, निषाद क्या बीजेपी राम जी के साथ है?
भारतीय जनता पार्टी को याद होना चाहिए कि निषाद ने राम का मदद किया है और निषाद पार्टी ने 2017 में मदद किया, 2014 में मदद किया, 2019 में। अब मदद की अपेक्षा से निषाद पार्टी के मेरे सामाजिक मुद्दे हल हो जाए, आरक्षण के मुद्दे हल हो जाए। अगर उन्नीस सौ पचास से हमारे आरक्षण संविधान में अगर पद्धति हमको सुविधाएं दिए गए हैं, बसपा ने इस पर अपने अपना को लागू करके अपने लोगों का आरक्षण का लाभ दे सकती है और समाजवादी के लोग पिछड़ी का लाभ ले सकते हैं। अभी हमको सत्तर साल में हो गया, हमको हमारा प्रमाण पत्र भी नहीं जारी हुआ, हमको सुविधा भी नहीं हुआ। बहन जी आती है तो हमको अनुसूचित में घुसने नहीं देती, वो हाई कोर्ट में हमको रोक रोक लगा देती हैं और मुलायम सिंह के लोग हमको पिछड़ी जात बना के उसका लाभ भी उठाते हैं, लेकिन जब हक देने की बात आती है तो हमको अगड़ी पिछड़ी में भाग के हमको उलझा देते हैं।
मिठाई लाल जी, कितने वोटर हैं इस बार और क्या उनके दम पर आप बात कर रहे हैं और कितनी सीटों पर लड़ेंगे चुनाव?
हम निषाद पार्टी दो हज़ार सत्रह में चुनाव लड़े, छः लाख चालीस हज़ार वोट पाया और एक विधायक बना के हम लोग विधानसभा साढ़े चार परसेंट हम लोग के तक गया। फिर 2018 में हम लोग कैराना नूरपुर गोरखपुर में सपा बसपा के अलायंस में रहे तो उनका भी सम्मान बढ़ा और बड़ी बड़ी सीट हम लोग दो दो मुख्यमंत्री को जैसी सीटों का हम लोगों ने विजय दर्ज करा। कई चैनलों ने बताया निषाद पार्टी की वजह से वहाँ पे हम लोग दर्ज किया। फिर 2019 में इन लोगों ने हमारे सपा बसपा ने हमको धोखा दिया था, हम भारतीय जनता पार्टी के पास आए अपने सामाजिक मुद्दे के साथ। तो भारतीय जनता पार्टी के जहाँ पैंतालीस सीट वहाँ पैंसठ सीटों से उनके विजय रहा। चालीस सीटों में तो निषाद पार्टी की वजह से भारतीय जनता पार्टी जीत गई। और दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में सपा बस सपा बसपा लाठी हाथी सात सौ छियासी मिल गई और हम लोग निषाद पा, निषाद पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ रही और देखिए तुरंत भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी।
चुनाव चिन्ह के हिसाब से ही अगर बात करें तो इस बार थाली भरी है।
भोजन भरी थाली हमेशा भरी है मैडम जी। हर गरीब के लिए, अमीर के लिए तो भोजन भरी थाली तो भरी है। और जो भोजन भरी थाली को ठुकराएगा और निश्चित ही डूब जाएगा, भूखा रह जाएगा। और निषाद हैं, निषाद नाव पार करने वाले हैं, और जो निषादों को छोड़ेगा निश्चित डूब जाएगा वो।
निषाद नहीं छोड़ते हैं किसी को।
निषाद बहुत से पार करने वाले हैं, किसी को अपनी जान को बान बाजी लगाकर भी दूसरे की जान बचाने वाले हैं।
ज्ञानपुर एक ऐसी सीट है जो हासिल तो की है, लेकिन उसको टिकाए रखना कितना आसान होगा और कितना मुश्किल?
बिल्कुल सही, टिकाए रखना सभी निषादों का धर्म है। सभी समाज के लोगों ने हमारे समाज को, निषाद समाज को हमेशा छलने का काम किया है। सपा, बसपा, भाजपा, कांग्रेस हमेशा हमारे समाज को इस्तेमाल किया है उन्होंने। फिर हमारे समाज में एक ऐसे मसीहा का जन्म हुआ, डॉक्टर संजय कुमार निषाद जी ने, उन्होंने हमारे समाज में आए और उन्होंने एक नारा दिया कि कश्यप निषाद बिंद सभी जान लो जरा, पूर्वज की कर्म काया पहचान लो जरा, महर्षि वेद व्यास चारों वेद के दाता, वर्णित किए थे जीव और ब्रह्म का नाता, सदियों से त्रेता द्वापर सब दे रहे गवाही, जाहिर निषाद वंश रहे हर युगों के राई। तो इसी चीज़ को लेकर के डॉक्टर संजय कुमार निषाद जी ने अपने पूर्वजों की धरोहर को बता दिया। उन्होंने बताया कि आप लोग एक राजा के वंशज हो और अपनी अब कब तक शोषितों की तरह जूते खाते रहोगे, कभी इधर कभी सपा कभी बसपा कभी भाजपा कांग्रेस करते रहोगे। सारी समस्याओं का समाधान राजनीतिक पार्टियां ही है।
आप राजनीतिक पार्टी बनाए तो ठीक।
नहीं, हम लोग भी निषाद भी चाहते हैं कि जैसे जिस प्रकार सारे समाज के लोग राजनीतिक पार्टी बनाएं, तो निषादों कोई बात सुनी नहीं जाती थी, तो हमारे लोगों ने भी राजनीतिक पार्टी बनाकर अपनी समस्याओं का समाधान करना चाह रहे हैं और माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद के नेतृत्व में समस्या का समाधान हो रहा है।
समाधान तो हो रहा है, लेकिन मुद्दे क्या हैं इस बार के? अगर मुद्दों की बात करें तो सबसे बड़े मुद्दे क्या हैं?
सबसे बड़े मुद्दे ये हैं कि हम लोग जिस पार्टी के साथ में हैं, अभी BJP के साथ में हमारा गठबंधन है, तो हम लोग उसका साथ देंगे। अगर मैं वो हमको धोखा देती है तो हमारा पार्टी तो अभी हमारा निषाद
क्या है आपका
मुद्दा? सबसे पहले मछुआरों का है, जो निषाद का है, आरक्षण का है, तली ताल और ये नदी घाट का है, और जो रोजगार है, इन सब का हम मछुआरों का ये सबसे बड़ा मुद्दा आरक्षण और ये नदी ताल घाट का इनका है, और इसी को लेके हम लोग भाजपा के साथ भी हैं। यदि भाजपा हम लोगों के ये मुद्दे को हल करती है तो हम भाजपा के साथ रहेंगे, नहीं तो हम लोग भाजपा के साथ नहीं रहेंगे। माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद जी के उनके नेतृत्व में जहां वो कहेंगे, चाहे जहां कहेंगे, हम वहां वोट देने के लिए तैयार हैं। ये पूरे हमारे विधानसभा ही नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश के मछुआरों का ही आवाज़ है।
मछुआरा कहने में भले ही लगे कि मछुआरे हैं, लेकिन ये कहें कि नाव के साथ मछली भी ठीक पकड़ रहे हैं।
बिल्कुल, हम अब हम लोग 25 फीट नीचे एक बुल्ला से समझ जाते हैं कि कितने पर, कितने किलो की रोही है, कितना किलो का मछली है। तो अगर पानी के 25 फीट हम लोग समझ गए तो अब उत्तर प्रदेश में हम लोग जान गए कई सीट पे हमारी पकड़ है। एक सौ पैंसठ सीट पे निषाद पार्टी की, निषाद समाज का पकड़ है और 70 सीट पे हम लोग एकदम पॉलिटिकल फाइटर हमारे उतर गए हैं, जो एकदम कंगारू टाइप के हैं। जो जो सत्रह जीता गया, जो अठारह जीता दिया, दो हज़ार से जिता दिया। यही कंगारू हमारे पॉलिटिकल जो ये पार्टनर है, यही लोग हमको 2022 भी जिताएंगे। धन्यवाद देना चाहते हैं माननीय डॉक्टर संजय कुमार निषाद को, जो गोरखपुर से चले निषाद राज की फोटो लेके और बता दिया कि आप लोग केवट बिंद मल्ला गुड़िया कहार खुलवर चाय रैकवार सानी तुराहा बाथम नौरिया सिसोदिया बनमर माझी मझवाल लोहार कुहार प्रजापति तेली तमोली भर राजभर खरवाल बेलदार खरोट कोली गौड़ तुराहा शिल्पकार में बटे हो, पाँच सौ अठहत्तर जातियों में बटे, इसलिए आपका समस्या नहीं होगा। कांसी राम आए अपने लोगों को जो अहिरवार गहिरवार सुदसिया रमदसिया हरजन गौतम मोटी जाटो कुरिल थे, उनको सामाजिक सोच में परिवर्तन, सोच परिवर्तन किए, उन लोगों सोच परिवर्तन, सत्ता परिवर्तन, सत्ता की कुर्सी पर बैठे और कलम पकड़ के अपने लोगों का मान सम्मान स्वाभिमान रोटी कपड़ा मकान न्यायपालिका कार्यपालिका विधायिका में प्रतिनिधित्व दिया दिया। तो वो वही सोच मानव डॉक्टर संजय कुमार का है, निषाद भाई एक हो जाओ। अगर निषाद राज राजा थे, कलम चलाते थे, कुर्सी था, पावर था, प्रतिष्ठा था, तो असल में निषाद राज के बेटा हो तो कलम पकड़ो और अपने कलम से अपने अपने भाग्य के लिखो। अगर आप वोट के हिसाब से अगर सपा का भाग लिखे, बसपा का भाग लिखे, कांग्रेस का भाग लिखे, साठ साल कांग्रेस के भाजपा का भाग लिखे, तो निषाद जिस दिन इकट्ठा होगा निश्चित रूप से यह निषाद पार्टी और निषाद समाज आने वाले निर्बल कमजोर शोषित अधिकार वंचित सभी का भाग लिखा। धन्यवाद मानव डॉक्टर, इसलिए जानकारी दिया और सामाजिक जानकारी दिया, राजनीतिक जानकारी दिया, तमाम प्रकार के हैं। अगर जानकारी दिए हैं तो डॉक्टर संजय कुमार निषाद के लिए जान भी देने के लिए हम लोग तैयार हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जब जागो तब सवेरा। निषाद समुदाय को ऐसा लगता है कि अब जागे हैं तो अभी सवेरा है, लेकिन नदी का बहाव किस तरफ है और कौन पार लगेगा ये तो समय ही बताएगा। फिलहाल है कुछ महीनों का इंतजार और उसके बाद पता लगेगा कि इस बार की नाव नदी के बहाव के साथ थी या खिलाफ थी।
कैसे दिन बीते राम जतना बताए जइहो, कैसे दिन बीते राम जतना बताए जइहो, कैसे दिन बीते राम। यहीं पार गंगा बहत वहीं पार जमुना, यहीं पार गंगा बहत वहीं पार जमुना, अरे बीचवा में है बरो नैया लगाए जइहो, कैसे दिन बीते राम जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीते राम जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीते राम जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीती राम जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीती राम। यहीं पार गंगा बहे वहीं पार जमुना, यहीं पार गंगा बहे वहीं पार जमुना, बीचवा में हमारो नैया लगाए जइहो, कैसे दिन बीती राम। जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीती राम। जाता ना बताए जइहो, कैसे दिन बीती राम।
निषाद पार्टी ये बखूबी जानती है कि करोड़ों वोट उनके हाथ में हैं और नाव के लिए जमीन से ज्यादा पानी का बहाव जरूरी होता है और इन गानों के जरिए उन्हें पता है कि वोट के साथ-साथ बहाव को भी काबू करना निषाद पार्टी को आता है। और इस बार वोट और ज्यादा दिलचस्प होगा। चुनाव की रणनीति और राजनीति कुछ बदली बदली सी भी नजर आती है।
रामा के साथ लक्ष्मण भी बैठे, लक्ष्मण भी बैठे हो, लक्ष्मण भी बैठे, नैया पे बैठे सीता माई की गंगा मैया धीरे बढ़ो, नैया पे बैठे भगवान की गंगा मैया धीरे बढ़ो, धीरे बढ़ो मैया धीरे बढ़ो, नैया पे बैठे भगवान की गंगा मैया धीरे बढ़ो। जिस भजन में निषाद नाम न उस भजन को गाना ना चाहिए। बेटा ही कितना प्यारा हो, बेटा ही कितना प्यारा हो, उसे सर पे चढ़ाना ना चाहिए। जिस भजन में निषाद नाम न हो, उस भजन को गाना ना चाहिए। जिस भजन में निषाद नाम न हो, उस भजन को गाना ना चाहिए। बेटी ही कितनी प्यारी हो, बेटी ही कितनी प्यारी हो, उसे घर घर घुमाना न चाहिए। बीस भजन में निषाद नाम न हो, उस भजन को गाना न चाहिए। जिस भजन में राम का नाम न हो, उस भजन को गाना न चाहिए। भाई ही कितना बैरी हो, उसे भेद छुपाना न चाहिए। भाई ही कितना बैरी हो, उसे भेद छुपाना न चाहिए। जिस भजन में निषाद नाम न हो, उस भजन को गाना न चाहिए। जिस भजन में राम का नाम न हो, उस भजन को गाना चाहिए। पत्नी ही कितनी प्यारी हो उसे भेद बताना ना चाहिए। जितनी ही कितनी प्यारी हो उसे भेद बताना ना चाहिए। जिस भजन में राम का नाम न हो उस भजन को गाना न ये। जिस भजन में निषाद नाम न हो उस भजन को गाना न। जय निषाद, जय श्री राम। डॉक्टर संजय कुमार निषाद जिंदाबाद।
डॉक्टर संजय कुमार निषाद जिंदाबाद। महाराजा गुहराज निषाद की, महाराजा गुहराज निषाद की, महाराजा गुहराज निषाद की।
भगवान राम की नाव जिसने पार लगाई थी, अब वो क्या लखनऊ की सत्ता पर भी बैठने के लिए बीजेपी की नाव पार लगाएंगे? निषाद पार्टी ये बखूबी जानती है कि करोड़ों वोट उनके हाथ में हैं और नाव के लिए जमीन से ज्यादा पानी का बहाव जरूरी होता है और इन गानों के जरिए उन्हें पता है कि वोट के साथ-साथ बहाव को भी काबू करना निषाद पार्टी को आता है और इस बार वोट और ज्यादा दिलचस्प होगा। चुनाव की रणनीति और राजनीति कुछ बदली बदली सी भी नजर आती है। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, भदोही, एबीपी न्यूज।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।